Hello friends, welcome to yummy and healthy kitchen. Yummy and healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पालक के पराठे बनाने जा रहे हैं जो बहुत ही अलग तरीके से आज हम बनाकर रेडी करेंगे। तो जल्दी जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस भी अच्छे से देखने को मिल सके। तो इधर लिया है एक मैंने पैन, या आप कढ़ाई ले लें, मैंने कढ़ाई ली है और इसमें हम ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून ऑयल। इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई लहसुन और इसी के साथ हल्का सा ब्राउन होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसको हल्का सा हम सौते कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है, ओनली हम इसको इतना भूनेंगे कि इसका कच्चापन निकल जाए। और इसमें हम ऐड करेंगे पालक। पालक को मैंने धुल लिया और बस मैंने इसमें कोई कटिंग नहीं की है, इसको डायरेक्ट हम इसमें कढ़ाई में या पैन में रख देंगे। ये अपने आप ही बहुत ही जल्दी गल भी जाती है और इसे किसी तरह से काटने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से हम यकीन मानिए बहुत ही tasty पालक के पराठे क्रंची क्रंची बनाकर रेडी करेंगे। अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। तो ये देखिए हमारी पालक जो है थोड़ी सी अभी इसमें ऊपर तक आ गई है, पर ये देखिए आप देखते देखते ही ये बिल्कुल थोड़ी सी हो जाती है। इसको हम अच्छे से अंदर की तरफ दबा देंगे। गैस की फ्लेम को हमने अभी मीडियम पर रखा है। ये देखिए ये हमारी पालक जो है वो गलना शुरू हो गई है और इसको मैंने ढका भी नहीं है, कवर भी नहीं किया है। और इसमें मैं ऐड कर दूँगी 1 टेबल स्पून Salt, धनिया, 1 tbsp धनिया पाउडर एंड चिली पाउडर, लाल मिर्च, और इन सबको हम कर देंगे अच्छे से मिक्स। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, ओनली हल्का सा ये पक जाए, बस हम इसको इतना ही पालक को पकाएंगे ताकि जो इसका कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए। इसमें हम अभी ऐड करेंगे अदरक। अदरक भी हम इसमें ऐड कर देंगे, क्रश किया हुआ या फिर बारीक कटा हुआ आप अदरक इसमें ऐड कर दें।
और ये देखिए, बस इस स्टेज तक हमने इसको पकाना है। इसका जो पानी है वो भी हम इसी में रहने देंगे। गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बिल्कुल बंद और इसको हम ठंडा होने के बाद ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेंगे। इसी में हमने थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दिया था और ये देखिए, ये हमने इसका अच्छे से पेस्ट बना लिया है। इसको हम एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून, या तो आप बेसन ऐड कर लें या फिर मक्की का आटा। मैंने इसमें 2 टेबल स्पून मक्की का आटा ऐड किया है। इससे क्या होगा कि बहुत ही क्रंची और पराठे बनकर हमारे रेडी होंगे। और इसमें हम 1 कप ऐड कर लेंगे गेहूं का आटा और इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स और इसका एक अच्छा सा डो बनाकर रेडी करेंगे। इसमें हमने पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट आटा लगकर इसका रेडी हो जाएगा। इसी से हम सारा डो बना लेंगे और थोड़ा मैं इसमें अभी आटा और ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने पूरा आटा नहीं डाला था, जो हमारा एक बाउल था, सॉरी एक कप था। और ये देखिए, ये मैंने इस तरह से अच्छे से आटा लगाकर तैयार कर लिया है। इस पर हम हल्का सा oil लगा देंगे और इसको एक बाउल में ऐड कर देंगे। इसको हम हटा देते हैं और इसको कवर कर कर हम पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। इधर गैस पर हम अपना तवा रख देते हैं और हम पराठे बनाकर रेडी करेंगे। तो ये देखिए, आटा हमारा अच्छे से सेट हो गया है। इसमें से हम पराठे के लिए लोई लेंगे। इस तरह से हम इसको बेल लेंगे और रोटी से हमने थोड़ा सा पराठे की तरह मोटा ही रखा है इसको। और इसको हम ग्रीस करेंगे देसी घी से। अच्छे से हम इसको स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ से, अच्छे से इसको कवर कर दें। और ये देखिए, हमारा अच्छे से घी से कवर हो गया है। अब हम लेंगे एक नाइफ़, एक नाइफ़ से हम इसमें बीच में कट लगाएंगे। और इधर हमने ऐड कर दिया हल्का सा सूखा आटा। इससे क्या होगा कि इसकी जो लेयर है वो बहुत ही अच्छे से निकलेंगी। ये देखिए, मैंने बीच में से एक कट लगा दिया और इस तरह से मैं इसमें Triangle paratha बनाकर रेडी करूँगी। इसको ऐसे कर देंगे कवर, कॉर्नर हमने अच्छे से दबा दिए हैं। आप चाहें तो इसमें आलू की फीलिंग भी ऐड कर सकते हैं या फिर पनीर की फीलिंग भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। अभी मैं आपको सिंपल बनाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए, अगर आप फीलिंग भी इस तरह से भरते हैं इस पराठे में तो उसकी फीलिंग भी बाहर नहीं आती है। और ये देखिए, बिल्कुल समोसे की तरह बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। आप इसको हल्के हाथ से ही बेलें। ये देखिए, हमने रेडी कर लिया है। अब इसको हम तवे पर डाल देते हैं।
बहुत ही healthy paratha बनकर रेडी होगा और बच्चों को भी ये बहुत पसंद आने वाला है। ग्रीन कलर का पराठा हमारा बनकर रेडी होगा। हम इसको सर्व भी एक बहुत ही अच्छे अचार के साथ करेंगे जो बहुत ही हेल्दी भी है। दूसरी साइड से हमने इसको पलट दिया था। अब हम इस पे ऐड कर देते हैं देसी घी। मैं इसको घी में बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको रिफाइंड ऑयल या जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं उसमें भी बना सकते हैं, पर देसी घी का जो टेस्ट होता है वो बहुत ही अमेजिंग होता है और बच्चों के लिए तो हेल्थी भी होता है। और देखिए तैयार होने वाला है हमारा ग्रीन कलर का healthy healthy paratha. गैस की फ्लेम को आप थोड़ा मीडियम टू स्लो रखें, वरना क्या होगा ये अंदर तक अच्छे से पक नहीं पाएगा। देखिए इसकी लेयर भी आपको अलग से दिखाई दे रही होंगी। तो सोचिए जब देखने में ही इतना अमेजिंग है तो खाने में तो क्या बात होगी। और ये लीजिए तैयार है हमारा क्रंची क्रंची पालक का पराठा। और इसको सर्व किया है हमने आंवले के खट्टे मीठे अचार के साथ। इसकी रेसिपी भी मैंने आपको पहले दी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं फिर भी आपको लिंक डाल दूँगी। हरी मिर्ची का अचार और आंवले के अचार के साथ जब इसको खाया जाता है तो इसका टेस्ट ही डबल हो जाता है। तो आप मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। जल्दी जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।